नमस्कार एमवी हेल्थ टिप्स चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें, लाइक करें एंड शेयर करें, क्योंकि हम आपके सामने कुछ ऐसी टिप्स, ऐसी जानकारी लेकर आते हैं जो आपके लिए जानना बेहद इंपॉर्टेंट और आपके लिए बहुत ज़्यादा गुणकारी होती है। तो चलिए दोस्तों, आइए आज की वीडियो में देखते हैं क्या है खास। जी हाँ दोस्तों, आज मैं आपके लिए एक बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण जानकारी लेकर आई हूँ। नशेड़ियों के लिए वरदान है ये पाँच चीजें हाथों हाथ छुड़ाती है नशे की लत। किचन की चीजें नशे की लत वाकई में बहुत ज्यादा खराब होती है दोस्तों। ये एक ऐसी आदत है जो हमारे शरीर पर, स्वास्थ्य लाभ पर हमें बहुत ज्यादा हानि पहुंचाती है। साथ ही ये हमें असामाजिक भी बनाती जाती है दोस्तों। जिन लोगों को नशा करने की आदत होती है वह इसके इतने आदी हो जाते हैं कि उन्हें लगता है कि अब इससे कभी भी छुटकारा नहीं मिलेगा। अगर आप भी ऐसा ही सोचते हैं तो ये आपकी बहुत बड़ी गलतफहमी है। आज हम आपको किचन में मौजूद कुछ ऐसी चीजों के बारे में बता रहे हैं जिनसे आप नशे की लत से हमेशा छुटकारा पा सकते हैं। पानी है बहुत ज्यादा उपयोगी। जी हाँ दोस्तों, पानी सिर्फ हमारी प्यास ही नहीं बुझाता है। जिन लोगों को नशा करने की आदत होती है, खास तौर से स्मोकिंग की, इन्हें उससे छुटकारा पाने के लिए खूब सारा पानी पीना चाहिए। इससे आपका पेट भरा रहता है और आपका स्मोकिंग करने की इच्छा भी खत्म हो जाती है और आपको यह इच्छा भी महसूस नहीं होती है। जी हाँ दोस्तों, हल्दी भी किसी कार्य में कम नहीं है। ये भी औषधि से बहुत ज़्यादा मायने रखती है और हल्दी बहुत सारे गुणों से भरपूर होती है। ये हमें कई तरह के स्वास्थ्य लाभ देती है। भारतीय मसालों में हल्दी बहुत ज़्यादा उपयोगी और अच्छी मानी जाती है। जो लोग नशा करते हैं, यदि वह लोग हल्दी का अत्यंत बहुत ज़्यादा प्रयोग करेंगे तो उनकी आदत छूट जाएगी। दालचीनी है कारगर। हर घर की रसोई में दालचीनी पाई जाती है दोस्तों। सेहत को भी दालचीनी के अनेक फायदे मिलते हैं। दालचीनी को गहरी सांस लेकर सूंघे, इससे आपको धूम्रपान के फ्लेवर का एहसास होगा। इसके साथ ही आप दालचीनी को चबाकर भी इसका सेवन कर सकते हैं। रामबाण उपाय है अदरक। रोजाना एक अदरक का टुकड़ा लें और उसे धीरे-धीरे चबाते रहें। कुछ ही दिनों तक ऐसा करने से आपको खुद नशे से घिन आने लगेगी। जी हाँ दोस्तों, अगर आपको अदरक खट्टा या कड़वा लगता है तो आप अदरक के पेस्ट में एक चम्मच चीनी मिलाकर भी उसका सेवन कर सकते हैं। इसके बाद तुरंत इसका सेवन करने से यह नुस्खा आपके लिए बहुत ज्यादा कारगर होगा और आपको नशा करने की लत भी हट जाएगी। दूध का सेवन करें। हड्डियां और दांतों को मजबूत करने के साथ ही दूध नशे की आदत को भी छोड़ता है। जी हाँ दोस्तों, यदि आप ज्यादा से ज्यादा दूध का सेवन करेंगे तो आपका नशा करने का मन बिल्कुल भी नहीं करेगा। इसके अलावा आप दूध की जगह अन्य डेयरी उत्पाद जैसे मक्खन, दूध, मलाई, घी, इन सब का सेवन भी आप कर सकते हैं। आज की वीडियो में बस इतना ही। लौटेंगे एक नए वीडियो एक नए टिप्स के साथ। मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करना ना भूलें और मेरी इस वीडियो को लाइक जरूर करें, क्योंकि हमें कुछ ऐसे ही और वीडियोस बनाने की प्रेरणा मिलती है।